हेलो डियर सुडेंट्स, वेलकम टो मैं चैनल, एजुकेशन सिंप्लिफाइड बाई OCDC, दिस इज विनोत कमरगर्ग सो एहे वीडियो है, ओना उमीद बारां देले, जो ती अकदुबर दोहजार बाईनू, पी ट्रिपल एस भी बनलो, कंड़क्ट किती जा रहे प्रिख्या, होर्टी, कल्चर, सुपरवाईजर दें जा रहे ने सो एहे वीडियो जो है, एदे बिच बहुत ही इंपोर्टेंट 10 टर्म्स दे बारे डिस्कस किता जा बेगा, सो इनना बिचो बहुत सबाबना है कि कोई ना के कोशन जरूर अग्जाम दे बिच पुछया जा सकता है, सो शुरू कर देया, बीन टाइम विस किते, कोशन नमब वन, तो कोशन नमबर वन थोड़ी स्क्रीन ते है, कंसेप्ट ओफ क्रॉप कैफेटेरिया एंड क्रॉप स्कैजूलिंग वास गिबन बाई, क्रॉप कैफेटेरिया अते क्रॉप स्कैजूलिंग दा कंसेप्ट संकल्प किसने दिता सी, ता इस दा अंसर आएगा, M.S. सुव स्वामी नाथन है, इनननु फादर ओफ ग्रीन रेवोलुशन इन इंडिया दे नामते भी जाने जानदा है, मतलब हरी तकरांती दे पितामा दे तोरते जाना जानदा है, पारत दे विच्छ, कोशन नमबर टू, क्रॉप स्कैजूलिंग मींस, जिस तरह पहले कोशन चे, मै स्वाइंग एंड प्लांटिंग, कि किसे भी फसल दे, सीड नू किस टाइम दे उपर बीजना, किस टाइम दे उपर दे प्लांटिंग करनी है, ठीक है, विद्धा एम औफ प्रोड्यूसिंग एन और्डरली सीकोएंस, ताकि अपानू एक सही करम दे बेच, फसला सही स्टे सही फसल मिल दी रहे, इस दे लिए क्रॉप स्केजूलिंग किती जन दी है, कोशन नमबर थ्री, STRV तो की पाव है, ता इस दा अंसर आएगा, स्ट्रेस टॉलरेंट राइस वराइटीज, मतलब चावल दियां ओ किसमा, जो स्ट्रेस नू टॉलरेट कर सकना, स्ट्रेस से हैं ओ बारी स्ट्रेस नहीं है, कि जो इंसान ते पहन दी है, एथे स्ट्रेस तो पाव, मतलब बैसे मीनिक हो ही हुं दे थे, एथे मतलब है कि मालों किसे प्लाइट नू प्रॉपर वाटर नहीं मिल रहे है, जा बहुत ज्यादा वाटर आ गया, ठीक है, प्रॉपर लाइट नह बहुत ज्यादा लाइट मिल रही है, ता उस तरह दे थे कंडिशन जो प्लाइट दे लेए, असदारन होन, ता ओधो प्लाइट नो की नुकसान हो सकता है, उसनों स्ट्रेस किया जानता है, ता जिस दा प्लाइट उपर कोई एफेक्ट ना पवे, जिस प्लाइट उपर स्ट्रेस टॉलरेंट, कोश्चन नमबर चार अपना है, एफपी यो स्टेंड फॉर, एफपी यो तो की पा हो है, तो इस दा अंसर आएगा, फार्मर प्रोड्यूसर ओर्गेनेजेशन, बहुत सारे किसान कठे हो कि किसंगठ ने बना लें देने, उसनों फार्मर प्रोड्य प्रोड्यूसर ओर्गेनेशन क्या जानता है, तो कीपाव है, तो इस दा अंसर आएगा, स्मॉल, फार्मर एगरी बिजनस कांसander हो। सिस्टम होंदेने तह उस देली स्मॉल फार्मर्स एगरी बिजनस कंसोर्टियम जो है उस दी स्थापना होंदी है ठीक है कोश्चन नंबर सिक्स तोड़ी स्क्रीन थे हैं CBBO तो कीप आव है तह इस दा अंसरा है कि क्लस्टर-based बिजनस और्गेडियुजेशन क्लस्टर पाव गुण तैक कोछ न दे समून पिंड़ा दे किशान मिलके ग्रूप पना लें देने तह उस नूं कहाने तो क्लस्टर-based बिजनस और्गेडियुजेशन क्लस्टन नंबर है AMIF stand for तो इस दा अंसर हैगा Agri Market Infrastructure Fund सरकार दोवारा Agri Business दे Infrastructure नो स्ताफित करन दे ले उसे Development दे ले जो Fund देता है उसनों क्या यांदा है Agri Market Infrastructure Fund AMIF Question number 8 Aim of FPO is FPO दा मंतव की है तो इस दा अंसर हैगा To ensure better income for producer Through an organization of their own मतलब किसाना दे अपने ही बनाई हुए संगठन दे थ्रू किसाना दी चंगी अच्छी इंकम नू सुनिस्चत करना एह FPO दा मेन मंतव होंदा है So गल करांगे question number 9 Question number 9 है Nabar stand for National Bank for Agriculture and Rural Development इस दी फूल फॉर्म बहुत एक्जाम दे बिच पुछी आंदिया P3 प्लेस भी द्वारा Question number 10 D, A, C and F, W stand for इस दा अंसर है Department of Agriculture Corporation D तो मतलब है Department फिर A तो पाव है Agriculture Department of Agriculture C तो कॉपरेशन and FB तो पाव है Farmer Welfare के सानना दी प्लाई ठीके जी तक के सानना दी प्लाई दिना आते Agriculture Corporation ना जूड़े होए विपाग नू Department of Agriculture Corporation and Farmer Welfare किया जानता है सो इसां दास बहुत ही महत्तपूर्ण Question अत्युना दी अंसर उम्मीद करता ही वीडियो तो आन्नों पसंदा आवेगा सो Complete Notes Purchase करन दे लिठान में 738 का 778 सीसम पर कर साकते हो Thank you, thanks for watching